फ्रेंड्स, क्या आपको यह मालूम है कि नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री में ड्रॉप आउट का रेशियो क्या है? कितने लोग पहले तीन महीने में इस इंडस्ट्री को छोड़कर चले जाते हैं? यह जानना आपके लिए बहुत जरूरी है। नेटवर्क मार्केटिंग में पहले तीन महीने के अंदर में 90 प्रतिशत लोग या तो छोड़कर चले जाते हैं या वो केवल यूजर बनकर रह जाते हैं, वो आगे काम नहीं करते, वो करियर बनाने का अपना इरादा त्याग देते हैं। तो इतना बड़ा ड्रॉप आउट अगर रेट है, इतने सारे लोग अगर इस इंडस्ट्री में आकर के बाहर चले जाते हैं, ये अलग बात है कि नुकसान कुछ नहीं होता क्योंकि इस इंडस्ट्री में लगता कुछ नहीं है, लेकिन अगर इतने सारे लोग बाहर जा रहे हैं तो अगर आप इस इंडस्ट्री में आने का मन बना रहे हैं तो आज का ये वीडियो देखना आपके लिए बहुत जरूरी है। ये वीडियो देखकर आप कोई सही फैसला ले पाएंगे और यदि आप अभी नए नए आए हैं इस इंडस्ट्री में तो भी ये वीडियो आपके लिए देखना बहुत जरूरी है ताकि आप एक सही निर्णय ले सकें कि आगे आपको बढ़ना चाहिए या नहीं बढ़ना चाहिए। तो चलिए हम बातचीत की शुरुआत करेंगे, मगर उसके पहले मैं आपको याद दिला दूं, BeAChampion In network marketing series का यह सत्रहवां वीडियो है। यदि पहले के सोलह Videos आपने नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एक भी वीडियो इस सीरीज का मिस मत कीजिएगा। यकीनन इससे आपकी जिंदगी में बहुत बड़ा फायदा होगा। और ये चैनल अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए ताकि मैं कुछ भी नई वीडियो लेकर आऊं सबसे पहले नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और कमेंट जरूर करते रहिए क्योंकि आपके कमेंट से मुझे आपके लिए और वीडियो बनाने का हौसला मिलता है। तो चलिए हम बातचीत की शुरुआत करते हैं। Let's start. Great morning friends, मैं Sachin Agrawal आपका दोस्त। आज मैं बात करने जा रहा हूं नेटवर्क मार्केटिंग के फोर लॉज की, चार नियम, चार ऐसे नियम जिनको जाने बिना यदि आप इस इंडस्ट्री में आएंगे तो आप भी उन, उन 90% लोगों की तरह इस इंडस्ट्री से बाहर चले जाएंगे। और ये मुझे लगता है कि उचित नहीं है। या तो आप आए ना, और अगर आते हैं तो कामयाब होने से पहले जाएं ना। तो उसके लिए चार चीज आपको मालूम होनी चाहिए। तो सबसे पहला नियम, सीखना और बदलना। You have to learn and you have to change. इस इंडस्ट्री में सक्सेसफुल होने के लिए आपको सीखना पड़ेगा और आपको बदलना पड़ेगा। देखिए, आप कहीं भी से भी आए हैं, किसी भी इंडस्ट्री से आए हैं और आप पहले से कितने भी कामयाब हैं, आप एक कामयाब डॉक्टर हैं, आप कामयाब इंजीनियर हैं, कामयाब चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, बट नेटवर्क मार्केटिंग के रूल्स एंड रेगुलेशन अलग हैं, यहां के नियम कानून अलग है, यहां पर सफलता के लिए जो रिक्वायरमेंट्स हैं वो रिक्वायरमेंट्स अलग हैं। तो आपको इस इंडस्ट्री को नए सिरे से सीखने के लिए और अपने आप को इस कामयाबी के अनुकूल बनाने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। छोटे मोटे चेंजेस आपको अपने हैबिट में, अपने एटीट्यूड में, अपने माइंडसेट में लाने के लिए रेडी रहना पड़ेगा। ईगो को छोड़कर, अहंकार को छोड़कर यदि आप सीखने के लिए तैयार हो सकते हैं तो ही आप कामयाब हो सकते हैं। और यदि आपको उस कामयाबी को बनाए रखना है, जीवन भर पैसे कमाते रहना है इस इंडस्ट्री के ज़रिए, तो शर्त सिर्फ़ एक ही है कि आपको ज़िंदगी भर अपडेट होते रहना है, सीखते रहना है। देखिए 18 साल हो गए मुझे इस इंडस्ट्री में, मैं आज भी सीख रहा हूँ। जो लोग आज इस इंडस्ट्री में 20 साल, 25 साल, 30 साल से हैं, जिन्होंने अपनी खुद की महँगी महँगी कारें खरीद ली, बड़े बड़े बंगले बना लिए, खुद का हेलीकॉप्टर खरीद लिया, उनसे भी आप पूछेंगे कि सर आप सीख चुके हैं पूरा, तो वो ये बोलेंगे कि नहीं, आज भी मैं नेटवर्क मार्केटिंग इंडस्ट्री को सीख रहा हूँ। जो लोग इस बिज़नेस से करोड़ों रुपए महीने का कमा रहे हैं, अगर वो लोग भी आज सीख रहे हैं और हमने अभी इस इंडस्ट्री में कदम ही रखा है, अभी हमने इस इंडस्ट्री से कुछ भी कमाना शुरू नहीं किया, क्या लगता है आपको, क्या सीखने की जरूरत पड़ेगी या नहीं पड़ेगी? तो सीखने के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा, बदलाव लाने के लिए तैयार रहना पड़ेगा। जैसे खेती करते हैं आप, तो खेत में पहले हल चलाते हैं, ज़मीन को अनुकूल बनाते हैं फ़सल के लिए, वैसे ही आपको खुद को अनुकूल बनाना पड़ेगा कामयाबी के लिए। पहला चीज, पहला नियम। दूसरा नियम है सिस्टम इज इंपॉर्टेंट. अगर आपको इस इंडस्ट्री में कामयाब होना है तो सिस्टम को आपको इंपॉर्टेंस देना पड़ेगा, सिस्टम के सामने खुद को सरेंडर करना पड़ेगा। देखिए, आप अकेले बहुत कुछ कर सकते हैं, मैं भी अकेला बहुत कुछ कर सकता हूँ, लेकिन आप और हम जो कर सकते हैं उसकी एक लिमिट है। लेकिन आप और हम मिलकर यदि सिस्टम को फॉलो करें, उससे जो हो सकता है उसकी कोई लिमिट नहीं है। आपकी ताकत से कई गुना ज्यादा बड़े परिणाम इस इंडस्ट्री में आते हैं। अगले दो से पाँच साल में इस इंडस्ट्री में लोग वो कमा लेते हैं जो 20, 30, 40 सालों में नहीं कमा पाए और शायद पूरी जिंदगी में नहीं कमा पाते। अगले दो से पाँच साल में वो वो सक्सेस ले लेते हैं जो अब तक नहीं ले पाए और शायद आगे भी नहीं ले पाते। तो इस इंडस्ट्री में सिस्टम की पावर काम करती है, सिस्टम की ताकत काम करती है। देखिए, अगर कोई कार है, उस कार का पंचर ठीक करना है, दो तरीके हैं। एक, पचास लोगों को बुलाइए, वो सब मिलकर कार को उठा लें और एक व्यक्ति टायर खोलकर टायर लगा दे। बहुत आसान है, बहुत इजी है। दूसरा तरीका है, एक ही व्यक्ति जैक लगाकर कार को उठा सकता है और टायर खोल के दूसरा टायर लगा सकता है। आपको कौन सा आसान लगता है कमेंट करके मुझे बताइए कि पहला वाला आसान है पचास लोगों को बुलाना या दूसरा वाला आसान है एक व्यक्ति जैक लगा के काम करे। तो यदि आपका आंसर सेकेंड वन है तो मैं आपको कॉन्ग्रेचुलेट करना चाहूँगा, बधाई देना चाहूँगा। जैक है सिस्टम। जैक क्या है? जैक है सिस्टम। तो इस इंडस्ट्री में भी क्या काम करता है? इस इंडस्ट्री में काम करता है सिस्टम। बिना सिस्टम काम करेंगे तो एक लेवल तक जा पाएँगे, लेकिन उससे बड़ी सफलता आपको नहीं मिल पाएगी। तीसरा लॉ है कि आपको तैयार रहना है रिजेक्शन और क्रिटिसिज्म के लिए। यानी आपको लोग मना करेंगे, चाहे आपको लगता है इतनी अच्छी चीज है, लोगों की जिंदगी बदल सकती है, लोगों का भविष्य बन सकता है, लोगों के सपने पूरे हो सकते हैं, इसको कौन मना करेगा? आप ऐसा सोच सकते हैं, लेकिन फिर भी लोग मना करेंगे, आपको लोग नो बोलेंगे। अब आपको अपनी चमड़ी को इतना मोटा कर लेना है कि लोगों की ना से, लोगों की आलोचना से आपको फर्क ना पड़े। दुनिया में जितने भी लोग कामयाब हुए, सफल हुए, आप उनके इतिहास को पलट के देख लीजिए, उन लोगों ने लोगों के नो की परवाह नहीं की, लोगों के क्रिटिसिज्म की, आलोचना की परवाह नहीं की, वो अपने काम पे लगे रहे और इसी वजह से वो सफल हो गए। तो तीसरा लॉ है कि आपको तैयार रहना होगा क्रिटिसिज्म के लिए और रिजेक्शन के लिए। और चौथा लॉ है कि लॉन्ग टर्म विजन के साथ आना होगा। यदि आप यहां पर महीने, दो महीने, छह महीने में क्या मिलता है उसका हिसाब किताब करके आएंगे तो आप बड़ा नहीं कर पाएंगे। आपको कम से कम पांच साल का एक विजन लेकर आना, भले इनकम आपको पहले महीने से आने लग जाएगी, लेकिन आप एक बड़ा एम्पायर खड़ा करने में, आपको एक बहुत बड़ी इंडस्ट्री खड़ी करने में, आपको एक जीवन में कभी ना रुकने वाली इनकम तक पहुंचने में दो से पांच साल का समय लगता है। तो हम एक पांच साल के आइडल पीरियड को लेकर के चलते हैं कि आप पांच साल दीजिए इस सिस्टम को, इस इंडस्ट्री को, लॉन्ग टर्म विजन लेकर के आइए। हिसाब मत लगाइए इस महीने काम किया अगले महीने क्या मिला, क्योंकि शुरू शुरू में तो ऐसा भी होता है कि आपके शुरुआती दौर में आप काम ज्यादा करते हो, पैसे कम आते हैं, आपका पेट्रोल का खर्चा ज्यादा हो जाता है, चेक कम आता है। क्योंकि हम यहां पर, आप ध्यान दीजिए, हम यहां पर धान के पौधे नहीं लगा रहे। धान के पौधे चार महीने में फलते हैं, आम का पेड़ फलने में पांच साल लेता है। धान के पौधे चार महीने में फल देते हैं, लेकिन हर चार महीने में फिर से लगाना पड़ता है। आम का पेड़ पांच साल में फल देता है, लेकिन एक बार लगा दिया, देखभाल कर ली, पांच साल हो गया, फल देना शुरू कर गया, फिर देखभाल की जरूरत नहीं है, कोई जानवर उसको नहीं खा सकता। पत्थर मारोगे तो भी फल देगा, आपको भी देगा, आपके बच्चों को भी देगा, पीढ़ी दर पीढ़ी देगा। तो नेटवर्क मार्केटिंग आम का पेड़ है, यानी आपको धैर्य के साथ थोड़ा समय देना होगा, पेशेंस के साथ आपको लगातार वो काम करने होंगे जो इस इंडस्ट्री में आपके अप्लायंस के द्वारा आपको बताए जाते हैं, जो आपके सिस्टम के द्वारा आपको बताए जाते हैं। अगर आप सिस्टम को फॉलो करते हैं, अपलाइन को फॉलो करते हैं, पांच साल का लॉन्ग टर्म विजन लेकर चलते हैं, क्योंकि बीच में बहुत सारे लालच भी आएंगे, प्रलोभन भी आएंगे, आपको छोड़ देने के कई बहाने मिलेंगे, छोड़ देने के कई कारण मिलेंगे। हो सकता है कोई प्रॉब्लम है, दोस्त तैयार नहीं हो रहे, दोस्त हंस रहे, आप छोड़ सकते हैं। हो सकता है कि कुछ गलत कंपनी आती है, वो आपको प्रलोभन देती है। देखिए, जब विश्वामित्र की तपस्या से स्वर्ग का सिंहासन हिलने लगा तो रंभा मेनका को भेजा गया उनकी तपस्या को भंग करने के लिए। तो ये जो चीजें हैं ये आपके साथ भी होंगी। आप भी अपनी कामयाबी की तपस्या करने जब निकलेंगे तो बहुत सारी कंपनियां जो अब तक नजर नहीं आती थी, क्योंकि आप इस इंडस्ट्री में नहीं थे, आपकी किसी की नजर आप पर नहीं थी, लेकिन जैसे आप इस इंडस्ट्री में आ गए, आप पर लोगों की नजर पड़नी शुरू हो गई। अब आपके ऊपर डोरे डालने शुरू करेंगे वो फालतू की कंपनियां, आपको प्रलोभन देगी कि हमारे यहां जल्दी कमी मिलती है, हम तो शॉर्टकट से लेके जाएंगे, हम तो खेत के रास्ते से आपके ट्रेन को लेकर के जाएंगे, हमारे यहां तो कुछ करना ही नहीं पड़ता, बैठे बैठे पैसे आते हैं, बहुत सारी कंपनियां मिलेगी। लेकिन अगर आप अपनी तपस्या में कायम रहे, आपको ये समझ में आ गया कि भैया बिना मेहनत के पैसा कहीं नहीं आता और मेहनत और ईमानदारी से हमारी कंपनी पैसा देती है, मुझे लगातार लगे रहना है, ये सोच लेकर, पांच साल का विजन लेकर यदि आप चलते हैं, यकीन मानिए आप बहुत बड़ी कामयाबी लेंगे। तो ये चार लॉ जो मैंने आपके सामने रखे, इन चार लॉ को फॉलो कीजिए ताकि आप जिंदगी में बड़ी सफलता ले सके। और ये फॉलो कर सकते हैं तो ही इस इंडस्ट्री में आइए। और इस चार लॉ को फॉलो करने वाला कोई भी व्यक्ति इस इंडस्ट्री में फेल नहीं होता है सर, आज तक नहीं हुआ। फेल वही होता है जो इनमें से किसी नियम को तोड़ता है। तो आप कामयाब होंगे ऐसा मेरा विश्वास है। आपको बहुत सारी शुभकामनाएं, wish you all the best. आपने इस वीडियो को इतने प्रेम पूर्वक देखा, दिल की गहराइयों से आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये वीडियो हर उस साथी को भेजिए जिसकी आप मदद करना चाहते हैं कि कहीं वो भी गलती ना कर बैठे, कहीं उसका भी करियर खराब ना हो जाए। तो ये हर उस साथी को वीडियो भेजिए, because sharing is caring. God bless you. नमस्कार।